Hello everyone, very very welcome to IFAS। तो देखिए, आज हम बात करने वाले हैं आपके RPSC Assistant Professor में किस तरीके का एग्ज़ाम पैटर्न आपका होगा, ठीक है। तो इन जनरल अगर हम बात करें, जो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम है उसका पैटर्न कैसे होने वाला है कि आपके paper first, paper second, paper third होने वाले हैं, ठीक है। तो पेपर वन में कितने क्वेश्चंस आएंगे, कितने मार्क्स के आएंगे, आपके जो है करेक्ट आंसर के लिए कितने मार्क होंगे, रॉन्ग आंसर के लिए कितने मार्क होंगे, ये सारी चीज़ें हम देख लेते हैं एक बार, ठीक है। चलिए, तो देखो अक्टूबर में आपका एग्ज़ाम होने वाला है। एग्ज़ाम पैटर्न जो आपका, जो लास्ट टाइम जब ये एग्ज़ाम हुआ था उसमें एग्ज़ाम पैटर्न क्या था आपका, ऑफलाइन एग्ज़ाम हुआ था सबसे पहली बात तो, ठीक है। ऑफलाइन एग्ज़ाम में एक दिन तो आपके सब्जेक्ट रिलेटेड एग्जाम्स होते हैं, ध्यान रखना, जो पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड या हम बोले आपके सब्जेक्ट रिलेटेड जो एग्ज़ाम होते हैं वो आपके कैसे होते हैं, सेम डे दो शिफ्ट में होते हैं, ठीक है। और आपका जो थर्ड एग्ज़ाम होता है जीएस का, या बोले जीएस राजस्थान का जो आपका पेपर होगा वो आपका किसी एक डेट पे सभी स्ट्रीम्स का होने वाला है, ठीक है। तो देखो पैटर्न के बारे में अगर मैं बात करूं तो पेपर वन और पेपर टू, ठीक है। सब्जेक्ट फर्स्ट आपका जो होगा, जो आपके पेपर वन के क्वेश्चंस हैं उसमें आपके 150 क्वेश्चन आएंगे। हर एक क्वेश्चन आपका कितने मार्क का होगा, हाफ मार्क का। और हाफ मार्क का क्वेश्चन अगर होगा तो आपके 75 मार्क्स का फर्स्ट पेपर आपका बनेगा, ठीक है। फर्स्ट पेपर हमारा कितने मार्क्स का बन जाएगा, 75 मार्क्स का। तीन घंटे का पेपर होगा, ऑफलाइन होता है, ठीक है। लास्ट टाइम ऑफलाइन हुआ था, ठीक है। इसके बाद सब्जेक्ट सेकंड आपका सब्जेक्ट फर्स्ट जैसे ही होगा, वही आपके 150 क्वेश्चंस होंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। और यहाँ पे आप देखो ये भी आपके हाफ मार्क का पर क्वेश्चन होगा, डेढ़ सौ क्वेश्चंस आएंगे और 75 आपके मार्क्स होंगे। हर पॉजिटिव या करेक्ट आंसर के लिए आपको कितने मिलने वाले हैं, प्लस हाफ, पॉइंट फाइव मार्क का क्वेश्चन रहेगा एक हाफ मार्क का, ठीक है। और नेगेटिव मार्किंग भी है यहाँ पे भी ध्यान देना, ये मत सोच लेना कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नेगेटिव मार्किंग है। अगर आपका आंसर रॉन्ग होता है तो वन थर्ड आपका क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, या हम बोले point three three marks पर क्वेश्चन आपका डिड्यूस होगा in case of negative marking, ठीक है। देखो थर्ड पेपर में, देखो थर्ड पेपर में क्या होगा, हंड्रेड क्वेश्चन आपके होने वाले हैं। अब इन हंड्रेड क्वेश्चंस में आप वही हाफ मार्क का क्वेश्चन होगा तो फिफ्टी मार्क का आपका जीएस का पेपर होगा। अब ये देखो ये क्वेश्चन आप, ये जो पेपर है आपका जीएस का, I think ये आपका दो घंटे का होता है, ठीक है। ऑफिशियल वेबसाइट पे एक बार हम देख लेते हैं। देखिए ऑफिशियल वेबसाइट इसकी जो है ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट पे है। नोटिफिकेशन में हम देखते हैं, ये यहाँ पे भी दिया हुआ है। देखो नोटिफिकेशन में अगर हम चलेंगे यहाँ से, पेज नंबर फाइव, फाइव के एंड में दिया हुआ है भाई। पेज नंबर फाइव के लास्ट में अगर आप चेक करोगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा, देखो ये रहा स्कीम, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे लिखी हुई है scheme of competitive examination for professor assistant professor exam. देखो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको ये चीज़, देखो ये जो आपका first concern concern with post जो है आपका, या मैं बोलूँ केमिस्ट्री का एग्जाम है तो केमिस्ट्री की फर्स्ट और सेकंड जो है वो सेवेंटी फाइव मार्क्स के होंगे और ये होगा आपका तीन तीन घंटे का। और आपका जो जनरल स्टडीज़ का पेपर है वो आपका होगा दो घंटे का फिफ्टी मार्क का हंड्रेड क्वेश्चन के लिए, ठीक है। तो आई थिंक पीपीटी में थोड़ा गड़बड़ हो सकती है। यहाँ पे देखो टोटल मार्क्स टू हंड्रेड है, थ्री आवर थ्री आवर और लास्ट वाला जो आपका एग्जाम है, लास्ट वाला जो पेपर होगा जीएस का, वो आपका होने वाला है भाई फिफ्टी मार्क्स के लिए और दो घंटे का आपका पेपर होगा, ठीक है। तो यहाँ देखना, इसको हम थोड़ा सा करेक्ट कर देते हैं भाई, यहाँ जो है ये आपका टू आवर्स का होगा, ठीक है, टू आवर्स का पेपर होगा, यहाँ लिख देते हैं टू आवर्स के लिए होगा ये पेपर, ठीक है। तो आज के लिए ये इन्फॉर्मेशन थी, आपके पैटर्न कैसा होना है, कितने क्वेश्चन कितने मार्क्स से आएंगे, नेगेटिव मार्किंग कितनी होगी, ठीक है, कितने घंटे का पेपर होगा, ये सब हमने इस वीडियो में आपको बताया। तो टोटल मार्क्स आपके कितने हो गए, यहाँ से देखो टोटल मार्क्स आपके हो जाएंगे टू हंड्रेड। इसके बाद इंटरव्यू तक अगर हम जाते हैं, ठीक है, तो इंटरव्यू में आपके कितने मार्क्स आएंगे, ट्वेंटी फोर मार्क्स, ठीक है। चलिए, thank you everyone, happy learning. आज का जो सेशन था वो यही के लिए था।